So hi guys, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में जो कि बहुत कम लोग इस पे बात करना चाहते हैं। मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो या तो आप ओला ले लिए हो या तो आप ओला लेने का सोच रहे हो। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो हो जाती है आप लोगों के लिए। अगर आप ओला लेना चाहते हो या फिर अगर आप ओला ले लिए हो तो क्या आपने ओला लेके कुछ गलती तो नहीं करी। हमने यहाँ पर हमारा पेट्रोल का जो पैसे हैं, जो कॉस्ट, एक्स्ट्रा कॉस्ट पेट्रोल की, उसको बचाने के लिए हमने यहाँ पर ओला खरीदी है। यहाँ पर हम ईवी पे आए। अब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपने गलती तो नहीं कर दी, और मैं बताने वाला हूँ आपकी जो ओला है वो कितने साल तक चल जाएगी। ola S1 Pro, ola S1 Air, सारी गाड़ियों की मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक कितने साल तक चल जाएगी और इसकी जो Battery है वो कितने किलोमीटर बाद हमें बदलानी पड़ेगी। तो यार गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत डिटेल में आपको नॉलेज देने वाला हूँ, तो आपको देखने में मज़ा आएगा कि यार यहाँ पर Battery के बारे में भी इतनी बात हो सकती है और इन डेप्थ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इस अगर आपने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो वहाँ से आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप ज्वाइन कर लो, आपको ऐसे अपडेट्स यहाँ पर मिलते रहेंगे।
आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें लगी है लिथियम आयन सेल्स की Battery. तो लिथियम आयन सेल्स की Battery की लाइफ कितनी होती है, कितने थाउजेंड किलोमीटर पे खराब हो जाएगी, कितने साल हमें चल जाएगी, क्या रोज चार्ज करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसको कैसे चार्ज करना चाहिए, धूप में रख के चार्ज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और भी हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो ये वाले जो पूरा वीडियो रहेगा कि ola S1 Air, ola S1 Pro, इनकी Battery यहाँ पर कितने साल चल जाएगी और यहाँ पर कितने थाउजेंड किलोमीटर के बाद ये खराब हो जाएगी।
सो मैं बात करूं यहाँ पर Battery के बारे में तो ओला में लगी है लिथियम आयन सेल की Battery, और लिथियम आयन सेल की Battery में यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सेल्स होते हैं छोटे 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 सेल्स मिलके यहाँ पर एक Battery का पैक लेते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ, ये है हमारी ola S1 Pro की Battery. आप देख सकते हैं यहाँ पर कि Battery जो है आपको दिख रही है यहाँ पर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं वहाँ पर सेल्स भी पड़े हुए हैं, मतलब यही सारे छोटे छोटे सेल्स मिलके एक यहाँ पर Battery बनाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो यही है लिथियम आयन सेल्स, और ये सेल्स मिलके बना रहे हैं ola S1 Pro की Battery. ये एक high quality lithium ion cells की Battery बनी हुई है। मैं आपको बताऊं यहाँ पर तो यार हमारी जो ओला की Battery वो कुछ इस तरह की नज़र आती है। अंदर से बात करूँ तो ऐसे कुछ सेल्स होते हैं। बात करें इनकी चार्जिंग साइकिल के बारे में, क्योंकि चार्जिंग साइकिल ही डिपेंड करती है हमारी Battery लाइफ के ऊपर। अब हम बात करें चार्जिंग साइकिल के बारे में, तो चार्जिंग साइकिल होता है हम हमारी Battery कितनी बार चार्ज कर सकते हैं। जैसे ola S1 Pro है, आपको मालूम है, तो इसकी Battery कितनी बार चार्ज हो सकती है, इसकी कितनी कैपेसिटी निकल के आती है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो सिंपली आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर मेरी गाड़ी की Battery 100% है तो 100% से मैंने उसको 70% मैंने यूज़ कर लिया तो गाड़ी की Battery बची 30%। फिर मैंने उसको 100 करा और फिर मैंने 30% यूज़ करा तो गाड़ी की Battery बची यहाँ पर 70%। मतलब मैंने यहाँ पर 100% इसका यूटिलाइजेशन कब करा, पहले 70 चलाई, फिर 70 चलाने के बाद फिर चार्ज कर ली और फिर 30 चलाई, तो यहाँ पर हमारी एक चार्जिंग साइकिल कंप्लीट होती है। अब मैं बताऊँ आपको ओला की तरफ से ऑफिशियली क्या बोला गया। ओला ने ऑफिशियली बोला कि 3 ईयर की वारंटी है, 3 ईयर की वारंटी दे रहा है और ये 40,000 किलोमीटर आपको दे रहा है, एक्सटेंड करवा सकते हो। बट यहाँ ओला ने ऑफिशियली इसकी वेबसाइट पे लिखा हुआ है कि इसकी Battery यहाँ पर 7 साल तक चल सकती है, मतलब 7 साल चल सकती है ola S1 Pro, ola S1 Air की Battery यहाँ पर। और मैं आपको बता दूँ कि इसकी लाइफ इतनी ज़्यादा इसलिए निकल के आ रही है क्योंकि ये जो लिथियम आयन सेल्स रहते हैं ना, इसकी जो लाइफ है इतनी ही ज़्यादा रहती है और करीब यहाँ पर आपको 700 से 800 आप बार आप चार्ज कर सकते हो, 700 से 800 बार चार्ज कर सकते हो, 1000 बार भी चार्ज कर सकते हो। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपने गाड़ी को कैसे मेंटेन कर रहे हो, उसको आपने शुरू से लेके लास्ट तक कैसे चार्ज करा। मैं आपको एक बात बताऊं तो अभी हम लास्ट में बात भी करने वाले हैं कि आपकी बैटरी की लाइफ साइकिल आप कैसे बढ़ा सकते हो, क्या आपको टिप्स एंड ट्रिक्स याद रखने, टिप्स एंड ट्रिक्स मैं दूंगा आपको जिसके वजह से आपकी गाड़ी की बैटरी यहाँ पर और अच्छी चलेगी और ज़्यादा साल यहाँ पर चल सकती है। ये तो था ओला के बारे में ऑफिशियली ओला जो बोल रहा है उसकी बात। मैं आपको बताऊं एक और मैं आपको रिसर्च करके बताता हूं अब यहाँ, और ये मेरी खुद की पर्सनल रिसर्च है। तो आप देख सकते हैं कि मैं पेट्रोल व्हीकल और एक इलेक्ट्रिक टू व्हीलर को कंपेयर करने वाला हूँ यहाँ पर, और आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर ईवी सही निकल के आती है, पेट्रोल निकल के सही आती है। अगर हम देखें 5 से 7 साल 8 साल के बारे में हम देखें तो आप देखो यहाँ पर पेट्रोल व्हीकल के बारे में बात करूँ मैं तो पेट्रोल व्हीकल और इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में कौन सी हमारे लिए बेनिफिशियल रहती है। तो बेनिफिशियल इस हिसाब से रहेगी कि अगर हम 20 किलोमीटर डे का गाड़ी चला रहे हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर आप 20 किलोमीटर अगर डे की गाड़ी चला रहे हो तो साल में आप करीब चला पाओगे यहाँ पर 7500 किलोमीटर। और 7500 किलोमीटर में आपकी गाड़ी अगर यहाँ पर कितना लीटर तेल खा जाएगी, 150 लीटर तेल खा जाएगी। और 150 लीटर तेल की प्राइस हमने निकाली यहाँ पर 15,000 रुपये, और यहाँ पर 2,000 रुपये आपके सर्विस चार्ज लगेंगे साल भर में। तो साल भर में 2,000 सर्विस चार्ज लगने के बाद पेट्रोल गाड़ी हमें 17,000 रुपये साल की पड़ती है, मतलब 17,000 रुपये हमें साल के लग जाते हैं। अब मैं बात करता हूँ इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की, और आप देख के चौंक जाओगे कि इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में क्या हाल हो रहा है और बिल्कुल आपके लिए शॉकिंग रिजल्ट निकल के आएंगे। तो सबसे पहले चलते हैं अब हम इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की देखते हैं क्या कॉस्ट निकल के आ रही है। तो हम मान के चलते हैं हमारी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर यहाँ पर 3 किलोवाट आवर की बैटरी और 3 किलोवाट आवर में की बैटरी में यहाँ पर 100 किलोमीटर चलती है। तो 100 किलोमीटर चलने के बाद मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर 75,000 किलोमीटर कितने उसमें चलेगी, मतलब 75,000 किलोमीटर हमारी यहाँ पर चल रही है 75 बार फुल चार्ज होने में, 75 बार फुल चार्ज हो गई है यहाँ पर। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि जो ola s1 Pro है हमारी, मतलब मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर आपकी जो पेट्रोल बाइक की जो कॉस्ट निकल के आ रही है ना लास्ट में, वो आ रही है 90,000 और यहाँ पर इलेक्ट्रिक स्कूटर की निकल के आ रही है 45,000। अब इसको आप पेट्रोल बाइक की जो कैलकुलेशन है आप बिल्कुल ओवरऑल इसको देख लेना कि मैंने कैसे कैलकुलेट करा है। और मैं आपको बता देता हूँ आपकी यहाँ पर 5 साल बाद भी, मतलब 5 साल बाद आपकी गाड़ी जो पेट्रोल वाली है वो महंगी पड़ेगी एज़ कम्पेयर टू इलेक्ट्रिक। अगर हमने इलेक्ट्रिक की बैटरी भी रिप्लेस करवा ली ना तो भी सस्ती पड़ रही है भाई लोग। तो 5 साल बाद अगर आप बैटरी डलवा लेते हो आपकी 40,000 के अंदर हम मान के चलते हैं कि हो जाएगी उस टाइम, तो उस टाइम अगर 40,000 की बैटरी होती है तो यहाँ पर 45,000 रुपये हमारे लगने वाले हैं 5 साल बाद भी ओला में। पर यहाँ पर आप पेट्रोल बाइक में यहाँ पर 90,000 रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर दोगे, तो 90,000 आपके एक्स्ट्रा खर्च हो गए हैं यहाँ पर। और मैं आपको बात बताऊँ यहाँ पर कि आपकी जो कॉस्ट निकल के आ रही है वो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में बहुत कम निकल के आ रही है। यहाँ पर जो कैलकुलेशन है वो उस हिसाब से हो गया। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आपको ऐसी कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स मेंटेन करने की ज़रूरत है, जिसके थ्रू आपकी गाड़ी की बैटरी लाइफ बढ़ जाएगी और जिसके थ्रू आपकी गाड़ी यहाँ पर 10 साल भी चल सकती है आपकी ओला की बैटरी। अब हम देख लेते हैं कि यहाँ पर यार गाड़ी की बैटरी हमारी ज़्यादा लाइफ कैसे देती है। आपको मैं एक एग्जांपल के थ्रू बताऊँ तो एक एग्जांपल ये कि यार हमारी जो स्मार्टफोन की बैटरी उसमें भी लिथियम आयन बैटरी होती है। तो स्मार्टफोन की बैटरी जब हम नहीं लेते हैं तो स्मार्टफोन जब हमने नया बाय करा है तो यहाँ पर उसकी जो बैटरी परफॉर्मेंस अच्छी होती है, कुछ साल बाद ख़राब हो जाती है। वैसे यहाँ पर लिथियम आयन सेल्स की भी परफॉर्मेंस होती है। आपकी जो गाड़ी है वो डिपेंड करता है कि आपने उसको कैसे रखा है, ज़्यादा हाइपर चार्जर यूज़ करा है कि नहीं। अगर आप ज़्यादा ही हाइपर चार्जर यूज़ करते हो या फिर आप गाड़ी अपनी धूप में रख के चार्ज करते हो या फिर धूप में रखी रहती है तो गाड़ी यहाँ पर टेम्परेचर हाई रहेगा, तो हाई टेम्परेचर की वजह से यहाँ पर बैटरी को नुकसान होता है। मैं बता दूँ आपको कि एक लिथियम आयन जो बैटरी है वो 45 डिग्री तक का टेम्परेचर हमारा ले सकती है, मतलब 45 डिग्री के बाद में वो डैमेज होना शुरू कर देती है। और यहाँ पर हमारा जो टेम्परेचर है वो 0 डिग्री से भी कम नहीं होना चाहिए, मतलब 0 डिग्री से भी कम होगा तो यहाँ पर उसको बैटरी को प्रॉब्लम आती है लॉन्ग टर्म में, और लॉन्ग टर्म में यही समस्या नज़र आती है। तो सबसे पहले आप ध्यान रखो कि हाइपर चार्जर कम यूज़ करो। हाइपर चार्जर यूज़ कम करने के साथ में आप धूप में रख के चार्ज मत करो, गाड़ी को धूप में मत रखो, तो आपकी गाड़ी की बैटरी की लाइफ वैसे भी यहाँ पर इंक्रीज होकर निकल के आएगी यहाँ पर। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि हमारी जो गाड़ी की जो बैटरी है, अगर हम सपोज करते हैं 5 से 7 साल बाद, तो यहाँ पर गाड़ी की जो बैटरी है वो ख़राब नहीं होगी पूरी तरह से। मतलब ओला ने इसकी जो बैटरी है वो बनाई इस तरह से कि यहाँ पर छोटे छोटे सेल्स है। अब छोटे छोटे सेल्स में कुछ सेल डैमेज हो सकते हैं, मतलब यार आप खुद ही सोचो कि यहाँ पर सारे सेल्स ख़राब नहीं होंगे, कुछ सेल्स ख़राब होंगे जिनको हम रिप्लेस करवा सकते हैं फ्यूचर में। तो फ्यूचर में हमारी जो बैटरी कॉस्ट है वो कम निकल के आने वाली। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको नहीं भी करवाना हो तो भी आप गाड़ी चला सकते हैं। आज मेरे पास ola S1 Pro है तो मेरी ola S1 Pro मुझे 100 किलोमीटर की रेंज अगर दे रही है तो 5 से 8 साल बाद भी अगर चल जाती है वो, तो 5 से 8 साल बाद भी वो मुझे कितनी 50-60 किलोमीटर की तो रेंज देगी। मतलब यहाँ पर रेंज कम हो जाएगी, पर यहाँ पर गाड़ी की बैटरी पूरी तरह से ख़राब नहीं होगी। अगर आप चाहें तो आप उसको सही करवा सकते हैं, अदरवाइज आप ऐसे भी चला सकते हैं। तो यार रेंज कम जरूर हो जाएगी कुछ साल बाद, तो रेंज जरूर कम होने वाली है। यही था एक सिंपल सा लॉजिक इसके पीछे। सो thank you guys, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि यार आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। यार यहाँ पर आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। टेलीग्राम ग्रुप को भी यहाँ पर ज्वाइन कर लो आप लोग। तो I hope so कि अगर आप सब चीज़ें समझ गए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो यहाँ पर चैनल को, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank.